आईपियल के पिछले 12 साल के इत्यास में सबसे ज़्यादा छक्क्य लगाने के मामले में बेश्ट इंडीश टीम के तुफानी ओपनर क्रिस गेल का एक छत्र राज है क्रिस गेल ने इस लीग में अब तक 300 से ज़्यादा छक्के लगाए हैं वहीं दूसरे नंबर पर साउथ अफ्रिका के दिगजब लिवाज एवी डिविलियर्स का नाम है जिन्होंने 200 से ज़्यादा छक्के इस टुनामेंट के इत्यास में जड़े हैं इस लिष्ट में नाम महेंदर सिंग धौनी का भी है जो छक्को का दोराश तक IPL में फूरा कर चुके हैं दरसल क्रिस गेल ने जहां IPL में 326 छक्के जड़े हैं जबकि एवी डिविलियर्स 212 छक्के अब तक किस लीग में ठोक चुके हैं इस लिष्ट में तीसरे नंबर प भारत के एक मात्र पहले बल्लेबाज बन गये हैं लेकिन उनके पीछे पीछे बेश फोटक बल्लेबाज रोई शर्मा भी चल रहे हैं जो कि उनको पीछे चोड़ सकते हैं और च्छकों का दोराश तक IPL में पूरा कर सकते हैं बता दे कि MS धौरी भारत की ओर से IPL में सबसे जादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज हैं जबकि रोई शर्मा इस मामले में दूसरे नंबर पर हैं रोई शर्मा ने अब तक 194 छक्के IPL में लगाए हैं और वो लिष्ट में ओवर ओल चोथे नंबर पर हैं अगर IPL 2020 सुरू होता है तो इस लिष्ट में काफी बदलाव देखने को मिल सकता है छो छको के साथ रोई शर्मा छको का दोरा शतक पूरा कर सकते हैं जबकि ऐसा भी हो सकता है कि रोई शर्मा एमस धोनी और एबी डिविलियर से छक्के लगाने के मामले में आगे निकल जाएं जबकि फिलहाल IPL 15 अप्राइल तक के लिए अस्थकित है और आगे भी होगा या नहीं इस पर कुछ साफ नहीं कहा जा सकता है तो दोस्तों अगर आप भी महंदर सिंग धोनी के सबसे बड़े फैन है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और महंदर सिंग धोनी की वापसी कब हो सकती है IPL में आप हमें कमेंट करके जरूर बताए देली न्यूज रूम के रिपोर्ट